तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं jio mein mnp कैसे करते हैं। तो आज मैं mnp करूंगा एयरटेल टू jio, यानी कि एयरटेल से मैं jio में पोर्ट करने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके लिए। तो अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं करा तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, अगर आप दो सौ उनतालीस रुपये की एफआरसी करते हैं mnp पर तो इसमें आपको कमीशन कितना मिलेगा। दोस्तों जब आप mnp करते हैं सक्सेसफुली, आपकी जब mnp हो जाएगी तब इसमें आपको दो सौ बीस रुपये का ओटीएफ commission मिलेगा दोस्तों, और ये आपको सिम पड़ जाती है उन्नीस रुपये की। तो चलिए दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि jio mein mnp कैसे करते हैं। तो सबसे पहले आप अपना jio पॉस प्लस की आईडी को ओपन कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों हम ये सिम jio पॉस प्लस की आईडी से खोलने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं अपना लॉग पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। अब देखिए ऊपर थ्री लाइन खिंची हुई है, यहाँ पे मुझे ओके करना होगा। और देखिए यहाँ पे लिखा Jio Aadhaar eKYC, इस पे मुझे ओके करना है। और देखिए यहाँ पे मोबाइलिटी पे ओके करके डन कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए I agree capture पे ओके करना होगा और रिटेलर अपना फिंगर अटैच करेगा। तो यहाँ पे मैंने फिंगर ले लिया है अपना, अभी प्रोसेस चल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे प्रोसेस पे ओके करना होगा। उसके बाद आपको ऊपर देखिए आधार आईडी पे सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद दोस्तों कस्टमर का एक आधार कार्ड नंबर डालना होगा यहाँ पे बारह नंबरों का। तो यहाँ पे मैं कस्टमर का आधार कार्ड नंबर डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों मुझे ऐड करना होगा। ऐड करने के बाद दोस्तों उसके बाद नीचे देखिए ओके, ओके वाले बटन पे ओके करना होगा। तो यहाँ पे मैंने ओके कर दिया है। उसके बाद I agree capture पे ओके कर दें और कस्टमर का फ़ोटो यहाँ पे खींचना होगा सफ़ेद बैकग्राउंड में। तो यहाँ पर मैं कस्टमर का फ़ोटो खींच लेता हूँ सफ़ेद बैकग्राउंड में। अगर आपके पास लगता है अंधेरा हो तो यहाँ पे फ्लैश जला कर आप भी खींच सकते हो। तो यहाँ पे मैं कस्टमर का फ़ोटो खींच लेता हूँ। तो यहाँ पे सक्सेसफुली मैंने यहाँ पे कस्टमर का फ़ोटो खींच लिया है। अब यहाँ पे क्रॉस वाले पे ओके कर दें और प्रोसेस पे चलने दें। तो यहाँ पे दोस्तों प्रोसेस चल रहा है अभी। तो दोस्तों यहाँ पे कस्टमर का फिंगर भी लेना होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं कस्टमर का फिंगर अटैच कर लेता हूँ। तो यहाँ पे कस्टमर की केवाईसी सक्सेसफुल हो चुकी है और प्रोसेस वाले बटन पे ओके करना होगा। अब दोस्तों यहाँ पे कस्टमर का एक मोबाइल नंबर डालना होगा और यहाँ पे इस दोस्तों ई के वाई सी द्वारा आपके पास ओ टी पी नहीं आएगी, तो यहाँ पे आप कस्टमर का कोई सा भी नंबर डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैं कस्टमर का मोबाइल नंबर डाल देता हूँ और उसके बाद नीचे देखिए ईमेल आईडी मांग रहा है, तो यहाँ पे ईमेल आईडी कोई ज़रूरी नहीं होती है। तो उसके बाद दोस्तों नीचे देखिए नेक्स्ट वाले बटन पे ओके करना होगा। तो यहाँ पे मैं ओके कर देता हूँ और mnp करना है तो mnp वाले पे ओके कर दिया मैंने।
अब दोस्तों देखिए सबसे ऊपर कस्टमर का मोबाइल नंबर डालना होगा, उसके बाद यूपीसी कोड डालना होगा और यूपीसी किस तारीख में आपने निकाला है, यानी कि पोर्ट वाला मैसेज आपने किस तारीख को डाला है वो यहाँ पे तारीख डालनी होगी। उसके बाद आपको कौन से सिम जो पोर्ट कर रहे हो वो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे जैसे मैंने एयरटेल पे कर रहा, एयरटेल से jio में कर रहा हूँ तो मुझे यहाँ पे एयरटेल चुननी होगी। उसके बाद सेव वाले बटन पे ओके करना होगा। उसके बाद दोस्तों नीचे देखिए प्रीपेड, प्रीपेड पे आपको ओके करना होगा और आपको mnp वाली एक एफआर चुननी होगी। तो यहाँ पे मैं दो सौ उनतालीस रुपये की एफआरसी डालूंगा। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ mnp दो सौ उनतालीस रुपये की एफआरसी, जो आपको एक महीने के लिए डेढ़ जी बी डाटा रोज़ मिलती है। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक से लेकर सात तक नंबर डालने होंगे और उसके बाद आपको ओके कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको एक ब्लैंक सिम स्कैन करनी होगी jio की, जिस नंबर जिस सिम में आपको पोर्ट करना होता है। तो यहाँ पर मैं सिम स्कैन कर लेता हूँ और नीचे देखिए नो पे टिक लगा है तो टिक लगा रहने दीजिएगा और उसके बाद नेक्स्ट वाले बटन पे ओके कर दें। तो दोस्तों यहाँ पे चेक मार्क का निशान लगाएं और प्रोसेस वाले बटन पे ओके कर दें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए रिटेलर I agree पे ओके करेगा और अपना फिंगर अटैच करना होगा यहाँ पे दोबारा। तो यहाँ पे मैं अपना फिंगर अटैच कर लेता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों सक्सेसफुली हो चुका है, प्रोसेस वाले बटन पे ओके कर दें। उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे लास्ट सिम नंबर डालने होंगे रिटेल जो सिम आपने दी है। तो यहाँ पे दोस्तों एक नंबर एक नंबर लास्ट का छोड़ना होगा और उससे पीछे के पाँच नंबर आपको डालने होंगे सिम के। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ और I agree capture पे ओके कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे कस्टमर का फिंगर अटैच करूँगा, यानी कि जो ग्राहक सिम लेता है mnp करवाता है तो उसका यहाँ पे फिंगर अटैच कर लिया है और प्रोसेस वाले बटन पे ओके कर दिया है। तो दोस्तों यहाँ पे प्रोसेस चल रहा है, सारी डिटेल ऑटोमेटिक फिल हो रही हैं। तो दोस्तों यहाँ पे फिल होने के बाद दोस्तों आपके सामने आएगा इंटरफेस इस तरीका का। तो दोस्तों यहाँ पे कैश वाले बटन पे ओके करना होगा और डन वाले बटन पे भी ओके कर दें आप। उसके बाद दोस्तों प्रोसेस चल रहा है अभी। और दोस्तों आपकी सक्सेसफुली mnp यहाँ पे हो चुकी है। अब आपको तीन से चार दिन लगेंगे mnp होने में। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक comment शेयर जरूर कर दें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए खुश रहिए।